Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, NEET 24 के correction विंडो के लिए एनटीए ने नोटिस जारी कर दिया है। ये जो आप नोटिस देख रहे हैं, इसमें जो Corr. की Date है वो 18 मार्च 24 से लेके 20 मार्च 24 तक रखी गई है, यानी कि इस Date तक आप Corr. कर सकते हैं। मैंने पहले भी आपको बताया था कि Corr. के लिए सिर्फ 3 दिन का ही टाइम मिलता है, तो ये 18, 19, 20 मार्च रात ग्यारह बज के पचास मिनट तक आप Corr. कर सकते हैं, यानी कि लास्ट 20 मार्च लास्ट ग्यारह बज के पचास मिनट तक आप Corr. कर सकते हैं। सबसे बड़ी खुशी की बात यह है कि इस बार सभी field में Corr. कर सकते हैं। कहने का मतलब यह है कि किसी स्टूडेंट के किसी भी field में अगर कोई मिस्टेक हो गई है तो उसको वो सही कर सकते हैं, सिर्फ मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी को छोड़ करके। फोटो, सिग्नेचर, थंब इंप्रेशन वगैरह जो भी हैं हैंड्स के, उनमें भी आप उनको भी दोबारा अपलोड कर सकते हैं, डॉक्यूमेंट्स को भी दोबारा अपलोड कर सकते हैं। तो ये फैसिलिटी एनटीए ने इस बार अच्छी दी है। हर field में आप Corr. कर सकते हैं मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी को छोड़ करके। ये Corr. कैसे करना है ये हम आपको जब एटीन्थ को Corr. स्टार्ट होगा उस समय प्रोसेस बता देंगे। आप एक बार फॉर्म को चेक अवश्य कर लें कि आपका फॉर्म सही है या नहीं है, किसी field में आपने क्या फिल किया था, कहीं मिस्टेक तो हो, नहीं हो गई है। वो एटीन्थ मार्च के बाद, 18 मार्च से 20 मार्च के बीच में आप एक बार जरूर चेक कर लें। अगर आपका कोई Corr. नहीं है तो, Corr. है तो इसी के दौरान आप Corr. कर सकते हैं इसमें। लेकिन ध्यान रखने वाली बात ये ये है कि ये जो Corr. फैसिलिटी है वो सिर्फ एक ही बार है। एक ही बार का मतलब ये है कि आपने विंडो ओपन कर लिया, registration फॉर्म ओपन कर लिया, उसमें आपने Corr. कर दिया। जैसे कि मान लो आपने अपने एड्रेस में Corr. कर दिया, कोड में Corr. कर दिया और उसके बाद सबमिट कर दिया, और फिर आपको ध्यान आया कि मेरे को तो आ, किसी जैसे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में और Corr. करना था, तो फिर आप नहीं कर सकते उसमें। मतलब एक ही बार Corr. कर सकते हैं। आपने Corr. करके एक बार सबमिट कर दिया, उसके बाद दोबारा Corr. की कोई फैसिलिटी नहीं है। फिर से बता देता हूं, Corr. एक ही बार होगा। आपने Corr. करके सबमिट कर दिया और सबमिट करने के बाद आपको ध्यान रहा है कि आपको और Corr. करना है किसी दूसरे field में, तो नहीं कर सकते। आप एक ही बार Corr. कर सकते हैं। आप एक बार डिसाइड कर लें कि आपको किसमें Corr. करना है, उन field में Corr. करके आप सबमिट करें। दोबारा से correction विंडो ओपन भी नहीं होगी और दोबारा से आप correction विंडो के दौरान भी नहीं कर सकते। आप एक बार कर दिया, जैसे आपने एटीन्थ को कोई Corr. कर दिया, सबमिट कर दिया, फिर आप 19 को और Corr. करना चाहते हैं उसमें, तो नहीं कर सकते, वो एक ही बार Corr. कर सकते हैं। तो ये Corr. की इसमें फैसिलिटी दी गई है।
अब हम बात करते हैं fees की इसमें। तो fees का सिस्टम इसमें इस प्रकार से है कि अगर आपने fees डिपॉजिट कर रखी है, मान लो जनरल कैटेगरी की fees आपने डिपॉजिट कर रखी है, जनरल कैटेगरी की जो fees है वो वन थाउज़ेंड सेवन हंड्रेड रुपीज है, वन थाउज़ेंड सेवन हंड्रेड रुपीज है जनरल कैटेगरी की fees आपने पेड कर दी है। और उसके बाद आप सोच रहे हैं आपने Correction करना है, कैटेगरी चेंज करनी है आपने, जनरल से आपने ईडब्ल्यूएस करनी है, तो ईडब्ल्यूएस की जो fees है वन थाउज़ेंड सिक्स हंड्रेड रुपीज है और आपने वन थाउज़ेंड सेवन हंड्रेड रुपीज पे कर रखा है, तो आपने एक्स्ट्रा हंड्रेड रुपीज पे कर रखा है। तो एनटीए ने कहा है कि जो एक्सेस fees है वो आपको, आपने जो एक्सेस fees डिपॉजिट कर रखी है वो रिफंड नहीं होगी। इस टाइप से जो मैंने आपको समझाया है, मान लो आपने जनरल की fees पे कर रखी है और आप डाउन कैटेगरी में आप चेंज करना चाह रहे हैं, जैसे ईडब्ल्यूएस में चेंज करना चाह रहे हैं, एससी में चेंज करना, एसटी में चेंज करना चाह रहे हैं, इनमें चेंज करना चाह रहे हैं, तो जो आपकी पहले fees आपने दे रखी है और आपकी जो fees बच गई है वो आपको ये fees रिफंड नहीं होगी। मेरा कहने का मतलब समझ गए होंगे आप। पहले आपने जनरल कैटेगरी के लिए 1700 दे रखी है fees, अब आप एससी एसटी या पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट में fees ये आप 1000 एप्लीकेबल है, तो ये सात सौ रुपए आपको रिफंड नहीं होंगे। लेकिन अगर आपने जैसे पहले ईडब्ल्यूएस फिल कर रखा है, ओबीसी फिल कर रखा है, एससी एसटी ये फिल कर रखा है, तो जो आप जनरल फिल करना चाहते हैं अभी, तो एक्सेस fees है वो आपको पेड करना पड़ेगा यहाँ। जैसे पहले मान लो आपने पहले ओबीसी फिल कर दिया, आपने fees पे की 1600, अब जनरल करना चाहते हैं तो आपको सौ रुपए एक्स्ट्रा फिर यहाँ देने पड़ेंगे, क्योंकि यहाँ सौ रुपए का डिफरेंस आ रहा है। इसी प्रकार से आपने पहले एससी कर रखा है, अभी आप जनरल करना चाहते हैं, 1000 पे कर रखा है आपने, तो जनरल करना चाहते हैं तो सात सौ रुपए आपको और पेड करना पड़ेगा। तो इसमें यही लिखा है, अगर आप जेंडर, कैटेगरी और पीडब्ल्यूडी स्टेटस में चेंज करना चाहते हैं तो आपको एडिशनल fees पे करनी पड़ेगी, जो मैंने आपको अभी एडिशनल fees बताई है। बाकी Correction के लिए कोई एक्स्ट्रा fees नहीं लगती है, किसी भी प्रकार की कोई एक्स्ट्रा fees नहीं लगेगी। अब इसमें किस किसमें Correction कर सकते हैं, इसमें क्लियर लिखा हुआ है एनेक्सर वन में, all fields and uploaded documents. ये मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी को छोड़ करके, जो आपने मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी registration के टाइम में आ, ये दिया था वही रहेगा, उसमें आप चेंज नहीं कर सकते हैं। लेकिन सभी फील्ड में और सभी अपलोडेड डॉक्यूमेंट्स में आप दोबारा से Correction कर सकते हैं। इसमें सभी रजिस्टर्ड कैंडिडेट के लिए ये अलाउड है। आधार का अगर नहीं हुआ है ऑथेंटिकेशन तो आप आधार का भी री ऑथेंटिकेशन कर सकते हैं, ये भी सभी रजिस्टर्ड कैंडिडेट के लिए अलाउ है। तो ये मैंने आपको Correction विंडो की सारी डिटेल्स बता दी है। फिर से वीडियो को समराइज करवा देता हूं एक बार। Correction विंडो 18 से लेके 20 मार्च 24 रात ग्यारह बज के पचास मिनट तक ओपन रहेगी।
और इसमें सभी field में Corr. कर सकते हैं। Corr. सिर्फ एक ही टाइम होगा और अगर आप कैटेगरी चेंज कर रहे हैं, लोअर से हायर में कर रहे हैं, तो आपको एडिशनल fees डिपॉजिट करनी पड़ेगी। तो ये वीडियो का सारांश है। बाकी अपडेट मिलते ही, जैसे आपने कैसे Corr. करना है 18 को जैसे ही Corr. स्टार्ट हो जाएंगे हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक मैं Harsahay Chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।